Good morning dear students, आज हम शुरू करेंगे मीरा बाई के पत, मध्यय युगीन काव्य मीरा बाई के पत, इसमें मीरा बाई को हमने पढ़ा है पहले से, स्कूल में भी पढ़ा है आपने, कि वे कृष्ण की भक्त थी, और कृष्ण के लिए उन्होंने उनकी भक्ती में लीन होकर, उन्होंन तो इसमें वो कहते हैं मीरा बाई के बारे में मतलब मीरा बाई कृष्ण की भक्ती कैसे करती है, तो महरारी गिर्धर गोपाल दूजो न कोई, वो कहते हैं मेरे तो सिर्फ गिर्धर गोपाल है और कोई नहीं, गिर्धर गोपाल यानि श्री कृष्ण, गिर्धर, गिरी को उठाने वाले जिनोंने परवत को उठाया था गोवर्दन परवत को तो इसलिए उनके कई नाम है ऐसे ही दूसरा न कोवा साधा सकल लोक जुया मैंने पूरी दुनिया देख ली साधा सकल लोक सकल यानि सब लोक यानि पूरा संसार पूरा संसार देख लिया पर उनके जैसा क कोई भी नहीं और मीरा भाई ने कृष्ण की वक्ति में क्या किया भाया चाड़या बंदा चाड़या सगा सोया भाईयों को छोड़ दिया बंदुओं यानि दोस्तों को छोड़ दिया और सारे सगे संबंदियों को छोड़ दिया साधा संग बैट बैट लोक लाक होया यानि स साध्वों के साथ बैटकर उन्होंने सारी लोक लाच यानि शर्म छोड़ दी यानि वे साध्वों की संगती में आ गई बगत देखिया राजी होया जब बगतों ने उनको देखा तो खुश हुए जो भी किसी की बगती करते हैं तो वे खुश हुए कि भक्तों ने उनकी ऐसी स्तिदी देखी कि वो मीरा भाई क्रिश्न की भक्ती में ही लीन है तो भक्तों को देखा, भक्तों ने उनको देखा, तो वे खुश हुए और जगत देखिया रोया और संसार ने जब देखा तो उस पर रोने लगा उसकी ऐसी स्थिदी देखकर कि उसने सब कुछ छोड़ दिया है और मीरा भाई कैसे पागल होकर कृष्ण की भक्ति में लीन है तो अस्वा जल सीच सीच प्रेम बेल वोया आंसों के जल से सीच कर मतलब रोते रोते भी उन्होंने अपनी प्रेम की कृष्ण के प्रती जो प्रेम है उसकी बेल बेल यानि क्रीपर्स को उंचा किया है पानी तो देते ही है ना उसमें तो इसमें क्या बताया है कि आंसों के जल से उन्होंने अपने क्रीपर्स को बढ़ाया है प्रेम की क्रीपर्स को यानि बेल को राणा विश्रो प्याला भेजा जब उसके देवर ने देखा कि मीरा भाई तो कैसे पागल होकर कृष्ण की भक्ती में लीन है तो उसके देवर को बहुत खराब लगा उनके घर के जो दूसरे सदस्या है वो भी बहुत दुख उसे देखकर उने गुसा आता था तो राणा ने यानि देवर राणा ने क्या किया विश्का प्याला भेजा पर मीरा भाई ने उसे भी हस कर पी लिया तो इसमें क्या बताया है कि उनके जो शरीर में उनके आत्मा में किसके कौन है कृष्ण की भक्ती है वो इकृष्ण का प्रेम है इसलिए उन्होंने विश का प्याला विश यानि जहर का प्याला भी हसस के पी लिया पर वो जहर भी क्या बन गया अमरित क्योंकि क्रिश्न की भक्ति उसे कुछ भी नुकसान नहीं पहुचा सकी तो वे कहते हैं कि अब तो बात फैल पड़िया जागन सब कोया यानि अब तो सब जगें बात फैल गई है कि मीरा भाई तो क्रिश्न की हो गई है क्रिश्न की बक्ति में ही नहीं प्रहती है अब चाहे कुछ भी हो मीरा की लगन तो क्रिश्न से लग गई है अब वह चूट नहीं सकती तो दो पेराग्राफ हैं इसमें फर्स्ट वाला जो पद्य है वो है कि कृष्ण की बक्ति मीरा भाई कैसे करती हैं कैसे उनके प्रेम में मगन है तो इसके जो फर्स्ट पेराग्राफ से question है वो है मीरा भाई ने किसे अपना हाराती है माना तो श्री कृष्ण को किस के लिए सारा जग छोड़ा तो श्री कृष्ण की भक्ती के लिए मीरा भाई किसकी संगती में बैटकर लोकलाज छोड़ी तो साथूओं की संगती में मीरा भाई ने कृष्ण प्रेम को किस से सीचा प्रेम आसूओं के जल से आसूओं के जन पानी से उन्होंने प्रेम की बेल को सीचा विश का प्याला किसने भेजा? राणाने, उनके देवर राणाने